हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ बेसन के लड्डू की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत सिंपल रेसिपी है और लड्डू बहुत टेस्टी बनते हैं इस तरीके से। अगर आप इस रेसिपी से लड्डू बनाएंगे तो आपके लड्डू कभी भी हार्ड नहीं बनेंगे, एकदम सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले लड्डू बनेंगे। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई चढ़ा लेंगे, उसमें तीन मीडियम साइज़ के चम्मच से देसी घी डाल देंगे। घी हम एक बार में नहीं डालेंगे, अभी मैं तीन चम्मच डाल रही हूँ, बाकी का घी हम बाद में डालेंगे। उसके बाद हम इसमें दो कटोरी बेसन डाल देंगे। वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल में foodlifeprocess में, जहां आप लोग को मिलती है बहुत ही टेस्टी इजी रेसिपीज़ जैसे आप घर पे बना सकते हैं एनी टाइम, और सारे इंग्रेडिएंट्स आपको अपने किचन में ही मिल जाएंगे। तो ऐसी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम रेसिपी कंटिन्यू करते हैं। मैंने बेसन डाल दिया है, अब हम इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। याद रखिएगा गैस का फ्लेम एकदम लो रखिएगा, क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम पे बेसन को भूनना स्टार्ट करेंगे तो बेसन भुनाएगा नहीं, वो जल जाएगा। जैसे जैसे आप भूनते जाएंगे वैसे वैसे आप नोट करेंगे कि बेसन का कलर चेंज हो गया है। अब मैंने तीन चम्मच पहले घी डाला था, एक चम्मच मैं अभी डाल रही हूँ फिर से। और जैसे अब हम भूनेंगे ना तो इसे ना क्या करेंगे, कलछी से बेसन को इस तरीके से प्रेस करते हुए जो ये गांठें बन रही हैं उन्हें तोड़ते हुए भी जाएंगे। और जैसे जैसे आप भूनेंगे वैसे वैसे बेसन का कलर चेंज होता जाएगा और बेसन ना इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। अब तक मैंने इसमें चार चम्मच घी ऐड कर चुकी हूँ। अब मैं इसमें एक चम्मच घी और ऐड कर रही हूँ, जो कि है पाँचवा चम्मच। और इसे फिर से मिक्स करना स्टार्ट करूँगी, फिर से भूनना स्टार्ट करूँगी। हमें कुछ नहीं करना है, घी का पोर्शन हमें ध्यान रखना है कि एक साथ सारा घी हम ऐड नहीं करेंगे और इसे ना स्लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भूनते जाना है। भूनते वक्त एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि गैस का फ्लेम एकदम लो ही होना चाहिए। अगर आपने मीडियम या हाई फ्लेम पे किया गैस तो ये बहुत जल्दी जल जाएगा और भुनाएगा भी नहीं। तो इससे क्या होगा कि इसे ना हमें तब तक भूनना है जब तक ये एकदम रनी कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। और जैसे जैसे आप भूनते जाएंगे ना ये एकदम स्टिकी टाइप का होता जाएगा, मॉइस्चर छोड़ता जाएगा। और अगर हमने एक साथ सारा घी ऐड कर दिया तो ना क्या होगा कि आपका ना जो ये बेसन की कंसिस्टेंसी है वो बहुत ज़्यादा रनी बन जाएगी, उससे ना फिर लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे। इसलिए इसे भूनते वक्त और घी ऐड करते वक्त बहुत ध्यान रखिएगा। बीस से पच्चीस मिनट लगातार भूनने के बाद इसने काफ़ी अच्छा मॉइस्चर छोड़ दिया है। अब मैं ये लास्ट चम्मच घी इसमें डाल रही हूँ और इसे अच्छे से फिर से मिक्स करूँगी। आप देखेंगे जैसे ही मैं ये मिक्स करना स्टार्ट करूँगी, ये लास्ट चम्मच घी डाला, ये एकदम से मॉइस्चर छोड़ चुका है और एकदम कंसिस्टेंसी इसकी रनी वाली होने स्टार्ट होने स्टार्ट हो रही है।
तो इस समय हम जब इसे भूनेंगे तो ना बेसन को हम एक कलछी से ना प्रेस करते हुए भूनेंगे इस तरीके से। इससे क्या होगा, बेसन में हल्का सा भी ना कच्चापन नहीं रहेगा। मैंने इसको भूनने में ना टोटल छः चम्मच घी डाला है, जो कि नॉर्मल मीडियम साइज़ के चम्मच से मैंने घी डाला है। अगर आप ये छोटी छोटी बेसिक टिप्स से फॉलो करेंगे ना और इस तरीके से लड्डू बनाएंगे तो कभी भी आपके लड्डू ना हार्ड नहीं बनेंगे, एकदम सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले लड्डू बनेंगे बेसन के, जो कि बहुत ही इजीली आप इस तरीके से बना सकते हैं और बहुत टेस्टी बनेंगे। मैं इसी तरीके से पाँच से दस मिनट और भूनूंगी। जैसे ही बेसन हमारा भुनाता है ना, पूरे घर में इसकी खुशबू आनी स्टार्ट हो जाती है। तो आपको इजीली पता चल जाएगा कि बेसन भुना चुका है। और जितना आप भूनते जाएंगे ये उतना ज़्यादा रनी होता जाएगा, मतलब मॉइस्चर आता जाएगा, क्योंकि घी में ही भुना रहा है और बेसन भुनाने के बाद ना थोड़ा मॉइस्चर छोड़ता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे। ठंडा करने के लिए ना, ठंडा होने के लिए सिर्फ पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे, उससे ज़्यादा देर हम इसे नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि अगर ये पूरी तरह ठंडा हो जाएगा तो ये लड्डू नहीं बनेंगे। और ठंडा होने के बाद ना हम इसमें हाँ चीनी ऐड करेंगे। आप बूरा भी ऐड कर सकते हैं मार्केट से लाके, पर मैंने इसमें ना घर में चीनी पीस के ना वो ऐड किया है। देख सकते हैं हमारा बेसन भुना चुका है, कितना ज़्यादा यम्मी लग रहा है देखने में अभी से ही। इसे हम ठंडा होने के लिए मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट बाद मैं इस तरीके से चम्मच से इसे हिला रही हूँ, क्योंकि इसे हमें ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। और कंसिस्टेंसी देख लीजिए, इसमें अब हम चीनी ऐड करेंगे, पिसी हुई चीनी। मैंने दो कटोरी बेसन भूना है तो इसमें मैं एक कटोरी के करीब चीनी ऐड करूँगी। आप शुगर जो मिठास है ना वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा, कि अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा चीनी ऐड कर सकते हैं, पर दो कटोरी बेसन के लिए ये एक कटोरी चीनी काफ़ी है। इसे इस तरीके से मिक्सी में पीस लीजिएगा। मैंने भी इसे मिक्सी में पीसा है, अगर आपके पास बूरा अवेलेबल नहीं है, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं इसे ना चम्मच से अच्छे से निकाल रही हूँ ताकि थोड़ी सी भी वेस्टेज ना हो, और इसे नीचे से क्योंकि ये चीनी है तो ये चिपक जाता है, इसलिए अच्छे से निकाल लेंगे और इसे उसके बाद ना मिला लेंगे। पहले मैं इसे थोड़ा सा चम्मच से मिला रही हूँ, फिर हाथों से। ये प्लेट थोड़ा छोटा पड़ रहा है मिलाने के लिए, क्योंकि ये अभी गर्म है, बेसन काफ़ी देर तक गर्म रहता है, गर्माहट ज़्यादा रहती है, तो इसलिए हम इसे बड़े प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं और उसके बाद इसे इसके लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। चलिए ये अच्छे से मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम इसे मिक्स करना स्टार्ट करते हैं हाथों से। चीनी को बहुत अच्छे से मिक्स करिएगा ताकि मिठास इसकी ना पूरी एकदम इक्वल मात्रा में रहे पूरे लड्डू में। थोड़ा आपको गर्म लगेगा पर इतना सहन कर लेंगे आप, क्योंकि पाँच मिनट आपने रेस्ट भी कराया है बेसन को, तो ये आराम से आप इसे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं।
बेसन और चीनी ना अच्छे से मिक्स हो चुका है तो चलिए अब इसके हम लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा पोर्शन लेंगे इस तरीके से हाथों में और अपने पसंद के साइज़ का लड्डू बनाइएगा। इसे इस तरीके से बांधते जाइएगा। मैंने इसमें से थोड़ा सा निकाल दिया था, मुझे ज़्यादा बड़ा लड्डू नहीं पसंद है। तो उसके बाद मैं इसे इस तरीके से राउंड राउंड करके आप नॉर्मल लड्डू बना लीजिएगा गोल गोल। आप चाहें तो इसे पेड़े का भी शेप दे सकते हैं। इसी तरीके से अपने सारे लड्डू बना लेंगे। उसके बाद इसे सेट होने के लिए आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। इससे लड्डू सेट हो जाएगा। तो अगर आपको मेरी वीडियोस, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए आए हैं, वीडियो पर फर्स्ट टाइम आया है तो सब्सक्राइब का आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो की रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके और आप अपने घर में इजी टेस्टी रेसिपीज़ बना सकें और सबको खुश कर सकें। बसंत पंचमी का त्यौहार आने वाला है, उस दिन माँ सरस्वती की पूजा होती है और उस दिन लोग पीले पीले कपड़े पहनते, पीली चीज़ों का यूज़ करते हैं। तो उसमें ना आप ये प्रसाद के रूप में बना के चढ़ा सकते हैं माँ सरस्वती को और बहुत टेस्टी लड्डू बनते हैं। इसे ऊपर से मैं डेकोरेशन के लिए ना बादाम डाल रही हूँ, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। सिर्फ दो से तीन चीज़ें मैंने इस्तेमाल की हैं, घी, बेसन और चीनी। उससे इतने टेस्टी लड्डू बन के तैयार हुए हैं, एकदम मुंह में घुल जाने वाले। घर पर बनाइए बहुत आसानी से। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, नेक्स्ट वीडियो के लिए साथ। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू.